नमस्कार दूस्तों, श्टाकमार के स्टेडिस में फिर से एक बार आपको बहुत-बहुत सागत है, तो आज मैं यहाँ पर डिसकासन करूँगा कुछ इंपोर्टेंस कमपानी के बारे में, क्योंकि आज इस वीडियो का मात्थम से मैं अटलिस्ट तीन कमपानी के बारे में च होता है रहते हैं, फिलाल के लिए जो सिच्वेशन है, इसका डिमांड बहुत काम हुआ है, तो इसका डिमांड काम होने के पीछे रिजन कौन सा है, सबसे पहले बहुत जान लीजिए, दिखिए, इंडिया सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करते हैं केमिकल पूड़क को और लगाता लगातार जो बनना चाहिए था, वो इस साल में 2023 में इसका पूड़क का डिमांड काम हुआ, अब इसका कम की हुआ, उसके पीछे रिजन भी समझना पड़ेगा, देखिए रिजन एही है, कि चाइना है, चाइना क्या-क्या, कुबीर की टाइम में बहुत ज़दा वह production कर चुके थे। और यहीं production को देखिए। मान के चलिए आप आपका capacity है पचास का और अपनी 500 capacity याव्य好不好 कर चुके है। अभी वह productivity तो बेचा नहीं जा रहा है। तो आपने आप क्या करेंगे। चलो आप कहेंगे कि मेरा product तो चाइना यही कर रहा है कि इतने ज़्यक्षण हो गया था कोवीड के टाइम में उसी पोड़क को वो इरोक कंटीस को सस्ते दामों में डिस्काउन में बेच रहा है बानके चलिए इंडियन पोड़क कोई भी 100 रुपय में बेच रहा है तो चाइना उसको बोला है कि मैं आपको 90 में दूँगा तो इस 85 में दूँगा इस तरीके से डिस्काउन देने के कारण लोग कहां से खरीदरी करेंगे same to same product same to same categories product तो वो चाइना से ही खरीदरी करेंगे न तो year of countries जो है वो totally chemicals product को चाइना से खरीदरी कर रहा है और जिसके चलते हैं इंडियन मार्केट को पर भारी भर कम pressurize देखने को मिला अभी कहने का मतलब क्या है कहने का मतलब है कि आप अगर किसी भी companies के उपर निवेस करना चाहेंगे तो आपको एक बात को याद रखना है कि आप जब निवेस कर रहे हैं तो उस company का growth कितना जादा है और उसका feature का vision कितना है तो उसी से जुरू है मैं तीन company के बार में discussion करूँगा वो तीनों के तीनों ही company आज discount में चल रहे है किसी के उपर 20% किसी के उपर 50% किसी के उपर 30% इस तरह के से discount दे रहे है तो देखिए discount में हमेशा आपको हर टाइम में share को खरीजारी करना होगा तो discount एक ऐसा price है उस price के basis में तो इस discount price में माल बिचने वाला तीन company के बार में चर्चा करूँगा तो उससे पहले वीडियो को like नहीं किया तो जूरू कर लेजेगा चैनल को subscribe नहीं किया तो जूरू कर लेजेगा फास्ट चो company है जिसके बार में चर्चा करूँ उसका नाम है clean science and technology देखिए clean science and technologies जो एक देखाज़े तो यह भी chemical sector से बिलोग करने वाला company है अगर इसका भी product देखेंगे तो basically companies speciality chemicals को पर काम करते है तो speciality chemicals के उपर काम करना मतलब company आभी फिलाल के लिए pressurize में है कीकि जिसका demand सबसे काम है वह है speciality chemicals के उपर और company देखिए performance chemicals और साथी साथ pharma and agro chemicals उसके साथ FMCG chemicals तो इस तरीके से कैटा को उसके उपर company काम कर रहे है तो company के देखिए जो product है company अगर इस product को में explore करूँ तो और भी data आपको दिखने में मिलेगा तो clean science and technology के सबसे ज़्यदा importance point है 1000 से भी ज़्यदे employees है कस्तमर जो है 500 के असपास है और इसका 14 से भी ज़्यदा plans है अलग अलग plans में company production कर है देखिए तिमें छोटे company होने के बाद भी 14 अलग अलग जगा पे company plans बना के रखे है अभी सबसे important point क्या है company बता रहा है यह company all over world में देखिए कहा कहा पे company का presence है दे से company manufacturing unit सारे के सारे इंडिया में आपको देखने को मिलेगा आपको वायर है उस देखने को मिलेगा जो जो green color में आपको देखने को मिला है और उसके साथ साथ global जो rest है वो भी आप देख सकते है आप देखेंगे तो Canada से लेकर USA मतलब USA से लेकर Mexico उसके साथ साथ आप आपको यूरोप कंटिस में यहां पर बेस किया जैसे UK हो गया, France हो गया, Spain हो गया, Switzerland, Italy, Germany, Greek उसके साथ साथ अब Netherlands, Denmark, Germany, Belgium इस तरह के से अलग अलग ज़ेगा साथ इसाथ इनिक मतलब उक्रेन के उपर भी company माल बेचते है तुर्की के उपर साथ इसराइल के उपर, Egypt के उपर उसके साथ साथ स्रीलोंका और इसके साथ फिलिफाइल्स और इंडोनेसिया, टाइवान, जपान, साथ कोरिया साथ इसाथ, देखिए कितनी बड़े-बड़े कंटिस को बहुत माल बज़ रहे हैं, और स्टिले भी है, साथ अफ्रिका भी है, तो किसी भी कंटिस को उन company नही नहीं छोड़ा, तो यहीं company का stand है सबसे बड़ा, और इस stand को लेकर company आदे बढ़ रहे हैं, अभी देखना यह है, यह company कितना दूर तक इस kodak को लेकर जा सकते हैं, अभी company के जो financial details है, उसके बारे में चर्चा करूँ तो आप देखेंगे, तो company का जो financial details है, 1400 करूर के आसप भी है, सबसे बड़ी बात है company के interest coverage margin बहुत strong है, कोई creation भी 1 परसन के और 2 परसन गोपर है, यह भी based है, एक्स्पेंस भी company कंटर में रखे और company की profitability है, वो भी लगातर बढ़ते चले जा रहे है, अभी chemical industries के बारे में बात करूँ तो company के sales का growth लगातर बढ़ते चले चले हैं, तो इस company को पर भी थोड़ा सा pressurize देखने को मिला, अभी इस company के balance sheet के बारे में चर्चा करूँ तो आप देखेंगे, तो company के balance sheet reserve 186 crore का असपास था, वो बढ़के हो चुक है, 1000 crore का असपास, बारिंस भी देखा है, तो ना के बड़ा बड़ा है, और आदस liability भी देखा है, वो है company के trade receivable, company 131 crore के असपास trade receivable किया, तो इसका मतला हर दिशा में company के positivity देखने को मिला, इसलिए institution भी खुद का holding को continue कर रहा है, जो पहले institution तो holding zero के बराबर था, और आज वो धिरुदेर करके बढ़ता हो देखने को मिले, चाहे वो promoter हो, public हो, FHDS हो, हर किसी के हिसाब से दिखा जाए, तो अच्छारासा holding देखने को मिला है, अभी next चो company है, जिसके बारे में चर्चा कर उससे पहले company के चार्ट पड़न दिखाना चाहूँगा, तो जब से start हो, तब से लेकर ऊपर गया, उसके बदेके big big correction हुआ, अभी correction के मामने में बात करो, top level से, ground level तक देख देखे देखे, auto sector में 2018 के बाद, इसी तरीके से correction देखने को मिला था, और आज auto sector कहा पर है, वो previous level को high करके बहुत उपर चला गया है, तो कहने का मतलब है, इसी तरीके से situation को basis में company काम करते है, तो आपको सोच कर समझ कर काम करना पड़ेगा, अभी next चो company है, जिसके बारे मे देखने को मिलता है, company दिखे, all fastest growth company है, सबसे जो growth company है, वो एही company है, और सारे के जो सारे product है, इसमें से company के एक product जो बाखे companies के मतलब competitor के हिसाब से बहुत ज़्यादा बनाते है, वो है sodium nighted, sodium nighted market share company के 70 बरसन से भी ज़्यादा market share company अक्यला लेकर रखा है, और deepak nighted के उपर ए ज़्यादा देखने को मिलेगा, company आप देखेंगे तो company बता रहे कि पचास हजार से भी ज़्यादा tea plan कर चुके है, क्योंकि company यहीं चार है कि green project को ज़्यादा focus रखा जाए, और इसलिए company उसी तरी किसे product को त्यार कर रहा है, और 2 लाग किलो लिटर से भी ज़्यादा water recycle कर lowest thermal footprints है, उस product के उपर company कामकर है, तो company के जो focus है, आप देखेंगे तो women's and child's के उपर, तो company focus रखेंगे जो, आप देखेंगे तो community cares, उसके साथ health and safety, इस तरीके से product के उपर company ध्यान रखेंगे है, तबसे बड़ी बादे company start हुआ था 1970 में, तबसे लिकर company start किये थे, खुद के business को, उसके बाद देखेंगे company listing हुआ 1971 में, BSC में first listing हुआ, 1972 में company sodium nitrate जो product है, इस product के उपर company, खुद का राज जमाया और गुजरात में एक बहुत बड़ा plant company, एपक plant को बनाया, उसके बाद देखेंगे 1984 में company acquisition किया, स्राद्री, डास्टिक and chemical unit को, उसके बाद देखेंगे commission nitro automatic plant बना चुके है, उसके बाद 1995 में, hydrogen plant भी बना चुके है, 2003 में company acquisition कर चुके है, और manufacturing management का acquisition भी कर चुके है, कुछ companies को, और उसके साथ 2007 में भी company का acquisition किया है, DASDA division को, इस तरीके से company आगे बड़ा, और company आभी, फिलाल के जो situation है, तो 2023 के हिसाब से company कौनसा कौनसा product के उपर काम कर रहे है, वो यह आपर details दिया गया है, तो company यह बता रहे है कि company का daily, DPL जो products है, वो only million tons company touch कर चुके है, तो company के जो overview है, आप देखेंगे तो company 45 countries को product बेचते है, जहापर Europe भी है, America भी है, और भी बहुत सरे countries है, six continents के उपर बेचते हैं, मतलब अलग-अलग continents के उपर company, six अलग-अलग continents के उपर company product बेच रहे हैं, वाल में seven continents है, उसमें से six continents के उपर company product को बेच रहे हैं, 56 company का applications है, और 1000 से भी ज़्यादा इसका customers है, और 1100 से भी ज़्यादा इसका patents है, तो products का patents बना के रखे हैं, तो company का stability कितना है, आप यह आपर देख सकते हैं, और सबसे importance point क्या आप जानते हैं, इस company का customer base, अगर इस company का customer base दिखा दू, तो अब देखेंगे, तो BR-BR इसका customer है, हिंदुस्ता नियमने लिवार, इंडेन वायल, लॉरियल, साथी साथ, BSF, वो भी इसका customer है, टाटा भी इ पर, agrochemicals के उपर, साथी साथ, reasons के उपर, उसके साथ, personal care, उसके साथ, साथ, आप देखेंगे, तो paper के उपर, साथी साथ, आप देखेंगे, तो dyes and pigments के उपर, उसके साथ, अधी साथ, petrochemicals के उपर, coatings के उपर, fuel के उपर, साथी साथ, आप diagnostic के उपर, और उसके साथ, और बारे में अगर आपको पता नहीं है और इसके उपर आप निवस कने जा रहे है तो बहुत बहुत बोई परिके से फससे हैं तो कमपनी का मार्केट के अटथाईस अजर कोड़ के आसपास है, P.R.C. तो ठीक है, R.O.C. आरी तो ठीक देखने को मिला, एन्ओनी इंकम भी अच्छा रहा सा देखने को मिला, डेप के बारे में बात करों तो ना के बारा वाट डेप है, और कमपनी का हाथ में की कैस फ्लो भी देखा जाए तो अच्छा रहा सा देखने को मिला, अभी कमपनी के उपर कमपनी का क्रफिट और लॉस के बारे मात करों तो अब सेल्स देखेंगे, तो कमपनी का सेल्स लगातर बढ़ते चले गए, कमपनी के expense भी बढ़ा, कमपनी का profitability बढ़ा, और सबसे importance point क्या है, इस कमपनी का management इतना strong है, कि सबसे पहले उसका जो करजा है, उसको zero पे लेका है, ना के बराबर करजा लेका है, क्योंकि करजा उनका कहिना है करजा जादा होना मतलब कमपनी के उपर, कितना भी आप profit कर ले, वो profitability आपको profit में नहीं दीखेगा, वो loss में convert हो जाएगा, तो सबसे पहले करजे को zero करना चाहा, और company के जिए net profit है, वो भी लगातार बढ़ती चले गए, फिलाल के लिए situation थोड़ा सा change हुआ है, यह मैं पहले बोल चुग हूँ, केमिकिल का जो demand है, वो यूरोफ कंटीज में काम हुआ है, जिसके चलते कमपणी का sales डाउन हुआ, और profit margin भी काम हुआ, sales growth, profit growth, और hit time of equity और percentage और return, सब कुछ अपको धामागा जैसे दीखेगा, तो अज़े investor, promoter से लेकर, FHDS, पब्लिक हार किसी ने, इस कमपणी को को निवेस करकर रखे है, अभी इस कमपणी के उपर, अज़े चार्ट पटन के साब से बात करूँ, तो आप देखेंगे, तो टॉप लेबल से, अगर मैं टॉप लेबल से डाउन लेबल तक देखू, तो कमपणी के जो करेंट जो सिचुईशन है, उसी सब से देखू, तो 30% की आसपा से आप एक करेक्शन देखने को मिला, अभी कहेंगे सर, क्या इस कमपणी रिकोहरी कर सकते हैं, क्या फिर्सी इस तरीके से माल्टिबू कर रिटन दे सकते हैं, देखें, कमपणी में हाई स्टेविलिटी है, कमपणी आगे बनने के, तो बाकी आप किस तरीके से सोच रहे हैं, इस कमपणी को पर जोरू करना, क्योंकि केमिकल्स कमपणी इसके पर आपको फोकस होना चाहिए, चाहे कोई भी पोड़क का डिमांड हो ना हो, जो फूड, मतलब फूड बनाने में, फूड जो इनिग्रिवेंस है, उसको बनाने के उपर कमपानी केमिकल्स बनाते हैं, पॉलिमर, जो प्लास्टिक पॉलिमर होते हैं, उसको भी कमपानी बनाने के लिए केमिकल्स बनाते हैं, पर्सनल केर के ऊपर भी कंपणी प्रोडक्ट बनाते हैं, सतीषाथ जो नूट्रेशन है, food nutrition मतलब animals nutrition के ऊपर खाने पेने का जो animals का जो खाने पेने का चीज होते हैं, भो भी कंपणी बनाते हैं, Coating जो paint sector के पर है, specialty जो coatings है, वो भी company बनाते हैं, आदास जो ingredient है, वो भी company बना रहा है, यह सारे points में आपके साथ इसलिए share करूँ कि एक company का stand के बारे में पता होना चाहिए, अबी company के details के बारे में चर्चा करूँ, तो इस company के अब data देखेंगे, तो company देखे, खुद manufacturing भी कर सारे products को company मनाते हैं, तो company का growth, obviously feature में जादा होने का chances है, कि company का market cap भी, sorry, market cap भी 13,000 कवर्ट आसपास है, तो high growth होने का chances है, उसके साथ-साथ company का ROC, ROE आपको base देखने को मिलेगा, data's day एक दम ना के बराबर है, promoter के पास अच्चरा सा holdings भी है, income में अच्चरा सा देखने को मिला, अभी company के उपर army plus share भी अच्चरा से देखने को मिला, company के EBITDA margin भी ठीक है, interest coverage भी सांदाद देखने को मिले, और company के जो profit and loss है, वो देखेंगे तो company के sales का growth, वो लगाता लग बढ़ते चले गए, और उस हिसाब से expense को भी company control में रखे, और उस हिसाब से company का profitability है, make profit लगाता लगाता बढ़ते चले गए, यह भी एक company के लिए best point माना जाता है, अभी company के बास sales का growth, profit का growth, percentage of return, और उसके बाद return of equity, सब कुछ आपको अच्छा देखेगा, तर एक साल के हा ना के बराबर हो चुके है, company को कितने trade मिला, सबसे बहले बहुत देखना ज़रू है, company की इस पार करिबन 290 के अच्छा आपको देखने को मिल जाएगा, और इस सारे चीज़ आपको scanner.com साइट के उपर भी जाकर देखने को मिल सकता है, आप सारे चीज़े को समझेए, सोच study करिए, उसके बाद काम करिए, तो इस company के उपर top level से में down level तक देखो, तो almost जो correction है, तो 30% के उपर correction देखने को मिला, तो इस correction के हिसाब से बात करूँ, तो company के उपर आपको जब जब correction होँआ, तब तब इस company के उपर एक discount मिला है, तो इस हिसाब से company के उपर focus रखिए, ज अगर आप इस company के उपर निवेस करना चाहते हैं, तो आपके risk के इसाब से और आपका जो advisor है, उसके साथ बातकीत करके ही काम करना, इतने एक्स वीडियो में तब तक ले अच्छे सरी अपने ख्यान लखिए, धन्यबाद